हर्यणा की सिर्सा लोकसभा सीट पर इस बार मुकाबला काफी दिल्चस्प है क्योंकि लड़ाई कॉंग्रिस के प्रदिश अध्यक्ष रहे चुके दो प्रत्याशियों के बीच है। बता दे कि सीट पर कॉंग्रिस से कुमारी सेल्जा और भाजपा से अशुकतवर मैदान में हैं। वहीं दोनों ही पूरे जोर शोर के साथ लोगों से जन्संपर्क करन में जुटे हैं। इसी कड़ी में बीजेपी प्रत्याशी अशुकतवर जीन जिले के नर्वाना हलके पहुँचे जहां उन्होंने उनिच गाउं का दौरा किया। इसी बीच रसीदा गाउं पहुचने पर ग्रामीडों ने उनका फूल मालाय पहना कर जोरदार स्वागत किया। इसके लावा उन्हें लड़ूं से तोला गया और पगड़ी पहना कर सम्मानित किया गया। पहला होगा और पीछे जब आपनों कोने मौका दिया, तो 45,000,000 क्रोट रफेके। उस समें 2009 से चोड़ा तक हम प्रोजेक्ट लेकर गया है। ये चोड़े-चोड़े आईवेपन्ने की शदुआ तो ही जिसको पूरा मनौर जी और मोदी जी की सरकार ने किया। आगे हमारी फिर कोशिच होगी कि यहां पर बड़े उद्योग दंदे स्तापितों और लाको क्रोट के प्रोजेक्ट आए। इसलिए हम आप सबसे वेंथी, अर्दाश और प्रातना कि नुम्रा कि आने मौरी जब चार जोन को मशीने खुले अच्छे स्ताइक को जब बटन दवाए तो इतने बटन दवाने आपने कि जो लोग पहले ही मशीन को दोस्त देखते हैं वो कहीं भई मशीन तो ठीकती हमार मशीन खराब है, हम काम नहीं करते हैं इसलिए लोग मोट ने देते हैं और जो कमल खिलाएंगे वो 400 पार में नायाब कमल और नर्वाने कवाबा का हो, रसीता वाला का हो, सिर्सा वाला का हो, और 400 भूलों में अलग चमपता भूल, हमारा हो केंद्र की सरकार में मलगूती से संभानते हैं, आएंगे मोटी जी ने, आमिरेश का देक्षी संसत में करता है कि होगा 400 भार, तो मोटी जी आएंगे, तो मोटी जी की सरकार में अपने इसलिए डालोगे ने, पूरी थगड़े हो करके डालोगे, तो तेर्खों जी संका, फैसला, रसीता की लोगों ने आश करें, यह हम सब का प्रियास होगा, और इतना है कि साथियों 15 साल से आपने देख लिया, हमने तो बिना किसी स्वार्त के राजनेती करी, और राज देन लोगों की सेवा करी, यह हम जैसे भाई करें थे अभी हमारे, मैं तो सुपक्ना परिवार मांता हू, सारा यह परिवार हम पापा नालग, संत गुरुष जविदाजी माराज, कबिर्दाजी और भगवान पालमिकी, यह जो हमारे संत महापुरुष हुए, धना भगत हुए, इन्होंने तो सब को रास्ता एक ही दिखाया, इस सब पर आपर है, माना उता की सेवा करो, माना उता की पाल, और संसका वहीं अशुकतवर ने जनता को संभोधित करते हुए, कहा कि भाजपा ने मुझे प्रतैशी बना कर अपने बीच में भेजा है, कुछ लोग जानबूच कर मेरी आवाज दबाना चाहते हैं, लेकिन आप मेरी आवाज को दबने मत देना, और मैं आपकी आवाज को दबाने नहीं दूँगा, नरवाना से गोल्शन चावला, पंजाब केसरी टीवी